Hello dear, welcome to the solution hub. My name is Sunil Singh. UP board science sample paper 2023 release हो चुका है, इसकी आज हम लोग एनालिसिस करेंगे। ठीक है, सैंपल पेपर से ये हम लोग को आइडिया लग जाता है कि क्वेश्चन में किस टाइप के क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स का एक क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से फिफ्टीन मिनट्स जो है क्वेश्चन पेपर रीड करने के लिए प्रोवाइड किया जाएगा और जो टोटल मार्क्स है वो सेवेंटी मार्क्स का रहेगा क्वेश्चन। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर दो पार्ट में डिवाइड होगा, पार्ट ए और पार्ट बी। ठीक है, खंड ए और खंड बी। खंड ए जो है वो है हमारा ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा और खंड बी जो है फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। ठीक है, खंड ए में अगेन तीन पार्ट होंगे, वन पार्ट भौतिकी के लिए, सेकेंड पार्ट रसायन के लिए और थर्ड पार्ट जो है जीव विज्ञान के लिए। खंड बी में भी सेम, खंड ब में भी भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान। ठीक है, खंड अ जो है टोटली ऑब्जेक्टिव होगा, एमसीक्यू रहेगा। ठीक है, एमसीक्यू में भी हम लोग को ओएमआर सीट में फिल करना होगा और यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात है कि नीले और काले बाल पॉइंट पेन का ही यूज करना है हमको। जेल पेन या पायलट पेन यदि यूज करते हैं तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होता है। ओएमआर सीट रीड जो है, ओएमआर सीट इवेल्युएशन वाली जो मशीन होती है वो रीड नहीं करती है। ठीक है, तो ये ध्यान देना है कि हमको काले और नीले बाल पॉइंट पेन का ही यूज करना है। ठीक है, खंड ए टोटल बहुविकल्पीय होगा, एमसीक्यू होगा और एक मार्क्स सबके लिए निर्धारित है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग अच्छे से एनालिसिस कर लेते हैं खंड अ, ठीक है, या पार्ट ए बोल देते हैं। इसमें तीन पोर्शन रहेंगे, क, ख और ग। ठीक है, क में क्या पोर्शन रहेगा हमारा, भौतिकी का रहेगा। ठीक है, ग में रसायन रहेगा और ग में क्या होगा, जीव विज्ञान रहेगा हमारा। ठीक है, तीनों पोर्शन डिसाइडेड है। ये जो है ट्वेंटी मार्क्स का टोटल रहेगा और वन आवर्स इसके लिए डिसाइडेड है। और ब्लू और black ball point pen use करना है। Clear? Gel pen, pilot pen allow नहीं है। भौतिकी के जो क्वेश्चंस रहेंगे वो हमारे रहेंगे seven questions, it mean seven marks. ठीक है, रसायन के सिक्स क्वेश्चंस रहेंगे और सिक्स मार्क्स के रहेंगे और जीव विज्ञान के सेवन क्वेश्चंस रहेंगे और सेवन मार्क्स के रहेंगे। ठीक है, I hope ये समझ में आ गया होगा। ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस टोटल रहेंगे खंड ए, ओएमआर सीट में फिल करके इसको सबमिट कर देना है। सेवन क्वेश्चन भौतिकी के, सिक्स क्वेश्चन रसायन के और सेवन क्वेश्चन जीव विज्ञान के। क्लियर? हर एक क्वेश्चन जो है वन मार्क्स का रहेगा। ठीक है, और खंड ब जो है, खंड बी और खंड ब, ठीक है, खंड बी और खंड ब में भी तीन पोर्शन रहेगा हमारा, एक भौतिकी, एक रसायन और एक जीव विज्ञान के लिए।
भौतिकी, रसायन के लिए एक रहेगा और जो लास्ट वाला रहेगा वो जीव विज्ञान के लिए, ठीक है। भौतिकी के क्या रहेगा हमारे पे चार क्वेश्चंस रहेंगे, फोर क्वेश्चंस टोटल रहेंगे। ये खंड ब जो है फिफ्टी मार्क्स और टू घंटे का रहेगा ये पेपर, ठीक है। और ये हम लोग को कॉपी पे लिखना होगा, ये जो है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। फोर क्वेश्चंस रहेंगे, फोर में से क्या है अगेन यहाँ पे डिवीजन रहेगा, थ्री क्वेश्चंस जो रहेंगे वो फोर मार्क्स के रहेंगे और एक क्वेश्चन जो है वो सिक्स मार्क्स का रहेगा, ठीक है। और जो सिक्स मार्क मार्क्स का क्वेश्चन है वो उसमें से दो में से कोई एक करना होगा, it means ये ऑप्शनल क्वेश्चंस होंगे, उनमें टू आउट ऑफ वन हमको अटेम्प्ट करना होगा। क्लियर? ये जितने भी इस पूरे सेक्शन में सिक्स मार्क्स से जितने भी क्वेश्चन रहेंगे उसमें से दो में से एक ही अटेम्प्ट करना होगा हम लोगों को, ठीक है। तो ये थ्री क्वेश्चंस फोर मार्क्स के और एक क्वेश्चन जो है सिक्स मार्क्स का रहेगा। टोटल भौतिकी की बात करें तो कितने मार्क्स हो जाएंगे, एटीन मार्क्स, ठीक है। तो एटीन मार्क्स का भौतिकी खंड बी में रहेगा। रसायन में क्या रहेगा, थ्री क्वेश्चंस रहेंगे ओनली। तीन क्वेश्चंस में अगेन यहाँ पे दो सेक्शन रहेगा। पहले जो दो क्वेश्चंस रहेंगे वो फोर मार्क्स के रहेंगे और जो एक क्वेश्चन रहेगा वो सिक्स मार्क्स का रहेगा। क्लियर? और सिक्स मार्क्स में अगेन यहां पे टू आउट ऑफ वन करना होगा। क्लियर? जीव विज्ञान की बात करें तो जीव विज्ञान में भी हमारे जो है फोर क्वेश्चंस रहेंगे। फोर क्वेश्चन से थ्री क्वेश्चंस सेम फोर मार्क्स के रहेंगे और एक क्वेश्चन जो है वो हमारा रहेगा सिक्स मार्क्स का। क्लियर? तो रसायन की यहाँ पे कैलकुलेट करें कितने मार्क्स का आ रहा है रसायन, तो फोर्टीन मार्क्स का जो है रसायन विज्ञान आएगा और जीव विज्ञान भी एटीन मार्क्स का आएगा। It means जो भौतिक विज्ञान है और जीव विज्ञान है इससे ज्यादा क्वेश्चंस भी आ रहे हैं और ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चंस भी हैं, ठीक है। तो एटीन मार्क्स ये भौतिक विज्ञान और एटीन मार्क्स जीव विज्ञान, फोर्टीन मार्क्स रसायन विज्ञान। क्लियर? भौतिक विज्ञान में तीन क्वेश्चंस चार मार्क्स के, तीनों के तीनों करने हैं। एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का रहेगा, इसमें दो अथवा करके क्वेश्चन दिया रहेगा, एक करना होगा हमको। रसायन विज्ञान में तीन क्वेश्चंस, इसमें दो क्वेश्चन चार चार मार्क्स के रहेंगे, वो करना ही करना है। एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का रहेगा, उसमें अथवा करके दो क्वेश्चन रहेंगे, उसमें से एक हमको करना है, ठीक है। जीव विज्ञान में चार क्वेश्चंस, चार में से थ्री क्वेश्चंस फोर मार्क्स के रहेंगे, वो सारे क्वेश्चन करने हैं और एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का रहेगा, उसमें अथवा करके क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। सो I hope ये पूरी एनालिसिस क्लियर हो गई होगी। इसमें जो सैंपल पेपर रिलीज हुआ है UP Board के वेबसाइट पे, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, उसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।
तो आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल पर बने रहिए, लेटेस्ट अपडेट हम जो है अपडेट करते रहेंगे।